आज मैं उडिशा आता हूँ तो यहां के विकास को गती देने के संकल्प के साथ आता हूँ 2014 से पहले दिल्ली से कॉंग्रेस के नेता यहां आते थे वे लोग या काला हंडी जाते थे आदी वस्तियों आदी वाजी वस्तियों में जाकर तस्वीरे खिच्वाते थे प्रीवी और अखबारों में तस्वीरे चपती थी और पूरी दुनिया में उडिशा की गरीबी च्छाई रहती थी समृत्त उडिशा को कुछ राजनितिक दलों ने विकास से वंचित रख़े का पाप किया आज मैं उडिशा आता हूं तो यहां के विकास को गती देने के संकल्प के साथ आता लेकिन आपको याद करना होगा 2014 से पहले दिल्ली से कॉंग्रेस के नेता यहां आते थे तो क्या करते थे वे लोग या काला हंडी जाते थे आदि बस्तियों आदि बाजी बस्तियों में जाकर तस्वीरे खिचवाते से टीवी और अकबारों में तस्वीरे चपती थी और पूरी दुनिया में उडिशा की गरीबी च्छाई रहती तिस उडिशा में भगवान जगनाज बिराजते हैं जहां कोणाग में सुर्यदेव बिरात्ते हो जहां हजारों वर्सों के हमारी सम्रुद्ध सभ्यता के निशान है ऐसे सम्रुद्ध उडिशा को कुछ राजनितिक दलों ने विकात से बंचित रखने का पाप किया साथ क्यों 2014 से पहले जहां उडिशा की पहचान को खराब करने के प्रयास होते थे वहीं हमारी सरकार आज उडिशा का गवरों बढ़ा रही है